नमस्कार स्वागत थे आपका फास्ट न्यूज इंडिया के खबरों की इस खास पुलिटेन में और मैं हूँ आपके साब प्रियानशे शिवाफ्ताव। तो आए रुक करते हैं आज की तमाम खबरों की ओर। नो मास्क नो एंट्री के अंतरगत निकाली गई रहली जीहां अलवर के रामगर थाना चेतर में नो मास्क नो एंट्री अभियान चलाकर रामगर में निकाली गई रहली रामगर थाना पुलिस द्वारा जिला पुलिस अधिक्षा कतीजस्विनी गौतम के निर्देश पर रा पूर्पूर रोड तक रैली निकाली नो मास्क नो एंट्री के लिए लोगों को जागरूख किया प्रसिक्षु दीएसपी राजेश कुमार ने बताया कि जिले में कोवीड-19 के संक्रमण रोगियों के वृद्धी को रोखने के उद्देश से आज रामगड कस्बे में नो मास्क नो एंट्री के अंतरगत रैली निकाली गई और लोगों को जागरूख किया गया की बिना मास्क के बाजार में एंट्री ना करे दुकानदार भी मास्क पहन करी दुकान पर बैटे और बिना मास्क पहने गुराकों को समान विक्रै ना करे कल से बिना मास्क वालों के खिलाफ सक्त कारेवाही करते हुए चालान काटे जाएंगे देखे अलवर से जितेंदर कुमार की यह रिपोर्ट कच्चे रास्ते से हो रही परिशानी जी हां ललिटपुर्ट जिले की पाली तहसील अंतरगत ग्राम पंचायत सिंदवाहा में कच्चे रास्ते पर चलने से लोगों को हो रही है परिशानी लोगों ने प्रशाशन से मांग की है कि सीसी रोड डलवाया जाए जिससे हमें परिशानी ना हो देखे महराउनी से प्रदीप चतुरवेदी की यह रिपोर्ट रुक तो जाओ बनन लगी अब हम हम तना करकर हमने कच्चु यह सारो करूं है तो तुम्हें नमस्कार दोस्तों मैं प्रदीप चतुरवेदी आज हम मौजूद हैं तहसील पाली अंतरागत गाम पंचायत संद्वहा में जहां पर मैन रोड संद्वहा बेरवारा रोड से जो रस्ता निकली है गंपे रजक के मकान को जाने के लिए जिसमें बहुत ही कीचड हमेशा रह जाए जाए इनका नाम है क्या नाम से मन्नू रजक और इनको डेली यहां से निकलना पड़ता है इनका कायना है कि हम सईजन निकल ही नहीं पाते हैं और यह विकलांग है ठीक से चलवी नहीं पाते हैं इनके दोनों पैर मुड़े रहते हैं फिर इनको यहां से देली निकलन प्रवाइन को बहुत ही दिक्कत हो रही है आई ये जानते हैं कि इसके बारे में क्या कहना चाहती है कि कर दो कि कर दो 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 कंए इनको निकल ले में रोज ही ऐसी परिशानी का सामना करना पड़ता है आपको क्या कहना है इस बारे में इस बारे में कहना चाहता हूं कि यहां पर लेकिली दुकान पर जाते हैं यह रस्ता हमें बहुत परिशानी पड़ती है सब्सक्राइब करते हैं कि यहां से निकल पुरें यहां में बहुत दिक्क्त आती है बहुत परीजाने सब्सक्राइब करते हैं गां भिकमपूर मंदिर निर्मार चालू किया गया जी हां मद्ध प्रदेश के उजयन जिला के खाश्रो थाना अंतरगत गां भिकमपूर में गुर्जर समाज का मंदिर निर्मार चालू हो गया है जिसकी लागत 10 लाक रुपए है देखे भिकमपूर से मनोज गुर्जर की यह रिपोर्ट विकमपूर का मंदिर है जो है आप है निर्मार चाल रहा है पहुत दिन से बन था चाज इसका नेमन हो चुगा है मैं बात करवाता हूंचे बाइस कउनसी समाज का मंदिर है यह गुजर茄 की मंदिर हुए कितने बेंसे लगे देखों बनाने में एक करोड का प्रॉड़क्ट है कितने दिन ओर लगे एक बनाने में इनका तिन साल का एगरिमेंट है एक साल को लग जाया गया है इसका ठेकेदार कहा था है टाया राजिस्तान कर नुव अच्छा यह पूरा सपेश मार्लोई से बने रूम ना इसमें कौन से वखवार कुछा जाएगे राधा कुछ समाच का मंदीर जो राधा कुछने वखवार बिटाए जाएगा यहां पर विकंपूर में सिंदवाहा जाने वाले मार्ग पर स्थेति पुलिया पूरी तरह से तूट चुकी है इसके कारण कई गाउं जैसे कलोथरा सिंदवाहा सिंगे पूर 12 पर सही आदी गाउं के लोगों को हो रही है परिशानी प्रशाशन से मांगे कि जल्द पुलिया निर्मार कराया जाए दे सति रस्त हो चुकी है यहां पर बड़े वाहनों को निकलना जदूर यहां पर मोटर साइगल ही ठीक से नहीं निकल पा रही है जिरामीना का कहना है कि यहां मुख सलक है जो कई गाउं को जोडती है लेकिन इसको कभी भी मरम मती करन नहीं कराया गया इससे लोगों को भारी परेसानियों को सामना करना पड़ रहा है आई यह जानते हैं लोगों से कि यह पुलिया कभ से इस प्रकार टूटी पड़ी है अ की आज अ आज आज अ जूदा ये गहां कहां के लोग हैं निकलती ओँ दूरेज कि वंगरिया रोड बाइपास में जाके जुड़ा यह यहां से आया है सब्सक्राइब निकल पाते हैं यहां से और सब्सक्राइब तो आप प्रसाशन से सब्सक्राइब प्रदान मंत्री स्वनिधी योजना से खुश हैं लोग जी हां मध्य प्रदीश के जिला मुझे पाकर अंबाह निवासी सुग्रीव कुछवाहा फल का ठेला लगाकर बेहत सुग्रीव कुछवाह कहते हैं कि पीजी कॉलेज अंबाह के सामने फल का ठेला लगाकर अपना और अपने परिवार का गुजर बसर करते थे परन्तु लोगडाउन के चलते उनका यह धन्दा भी बंद हो गया और जमापूंजी भी रोज मर्रा की जरूरतों के सामान सेटेंट हो गई उन्होंने बताया कि मैं फिर एक साहूकार के पास पहुचा तो साहूकार ने पहले हैं तो पाउंच Rुबे स्वशित देने की बात कहीई फिर में ने ज़्यादा अपनी मझबूरी दिखाई तो The सिस्रूरत ब्याध की समित बनी इसके लिए भी साहूकार ने दो दिन बाद का समय दिया था कि देखें अंबा से पवन किरार की यह रिपोर्ट प्रधान मंत्री निधी ओजना से दसजार का रिण मैं पाकर अंबा निवाषी दeखें कि फल का ठेरा लगाकर आज वेद्ध हो ऄसुग्रीव कुछ वा कहते हैं कि का कालेज और प्रिवर्ट का ठेरा लगाकर अपने परेवार का गजर वस्र वस्र कर रहे मैंने अपने दोस्तियार आसपड़ोस के लोगों से कुछ पैसे उधार लेने की सोची तो किसी ने भी सहयोग नहीं कि इसके बाद में एक साउकार के पास पहुंचा तो साउकार ने पहरे तो पांच रुपे प्रत सेकड़ा ब्याज देनी की बाद कई फिर मैंने ज़्याद अपनी मजबूरी दिखाई तो तीर रुपे प्रत सेकड़ा ब्याज पर सहमती बनी इसके लिए भी मुझे साउकार ने दोदनवाद का समय दिया है मैं सुग्रीव कुषवा 15 वर्सों से हाथ ठेला लगा कर गली मोले पुटबाट पर अपने परवार के सदस्यों का पालन पोषण कर रहा हूँ नगरपाल का द्वारा परस दंबा द्वारा मुझे पता चला सुनिदी योजना के बारे में तो मैंने 10.000 रुपए का लोन प्राप्त किया बैंक के माध्यम से मैंने फल खरीद कर उन्हें बेचना चालू किया और लोकडाउन होने के कारण आर्थे के स्थिती खरा हो गई थी फल बेच कर उन्हें गुजारा किया और अपने परवार के सदस्यों का पालन फोसन किया इसके लिए माननी प्रदान मंत्री मोधों को मोधव जी को आव आ रही हूं और धन्यवाद देना चालू अभी एक लिए बस इतना ही आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे है फास्ट नियूस इंडिया के साथ तब त कर दो कर दो कर दो कि दो आप था जुआ है थास्ट आप आप जो नियूस इंडिया।